आजकल आप लोग सभी लोग सुन रहे होंगे do bachchon kee neeti के बारे में, यानी कि एक माता-पिता अधिकतम दो बच्चे पैदा कर सकता है। और आप समझिए कि मुझे लगता है जहां तक बात करूं तो कि इसके फायदे कम हैं, नुकसान अधिक देखने को मिलेंगे। और इस तरह की एक नीति आपने सुना होगा चाइना ने भी लागू की थी, तो वो काफ़ी सक्सेस नहीं हुआ है, उसे काफ़ी सफलता नहीं मिली हुई है। आप समझ रहे हैं। और एक आप लोग देखते होंगे कि हमारा देश में हमारा समाज पितृसत्तात्मक है, यानी कि कहने का मतलब एक पुत्र रतन की प्राप्ति के लिए आप देखते हैं कितनी मसल्लत एक तरह से करते हैं। और आप समझ सकते हैं कि बेटियों की हत्या एक तरह से भ्रूण हत्या कर दी जाती है, समझ रहे हैं। तो आप समझिए कि दो बच्चों की अगर इस तरह की कोई पाबंदी रख दी जाए और इसमें आप लोग अगर कुछ जुर्माना भी लगाते हैं, आर्थिक हो, या फिर आपसे कहा जाए कि दो बच्चे अगर दो से ज़्यादा आप बच्चे पैदा करेंगे तो सरकारी नौकरी नहीं देंगे, तो लोग पुत्र की चाहत में एक तरह से बेटियों की हत्या करवाने लगेंगे। और अभी भी तो आप लोग देख रहे हैं हर जगह एक तरह से हो रहा है। जो आपकी अल्ट्रासाउंड इस तरह की तकनीक आई हुई थी, इसका मतलब सही दिशा में उपयोग करने के लिए आई हुई थी कि कम से कम बच्चे के जन्म के पूर्व मालूम चल जाए कि उसमें कोई कमी तो नहीं है और या उसके स्वास्थ्य में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, उसे सही किया जा सके। लेकिन हम लोगों ने उसका दुरुपयोग करना शुरू कर दिया। हम लोगों ने ये पता करना शुरू कर दिया कि आपका जो मतलब गर्भ में बच्चा है ये लड़की है या लड़का, अगर लड़का है तो ठीक है, लड़की है तो उसे मतलब भ्रूण हत्या करवा दीजिए। तो इस तरह की प्रथाएं भी आप लोगों को काफ़ी देखने को मिलेंगी, ठीक है। और इसके फायदे भी हम लोग देख लेंगे, नुकसान क्या है उस पर भी। नुकसान तो मुझे लगता है कि आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है। और मुझे लगता है कि इस तरह की नीति लाने से अच्छा है कि आप समाज को खुद जागरूक कर दीजिए और उन्हें आप लोग सुविधाएं दीजिए, तो वो खुद पढ़ लिख जाएंगे। तो आप समझते हैं कि जो अच्छा पढ़ा लिखा होगा, समझदार होगा, वैसे भी वो दो से ज़्यादा पैदा भी नहीं करेगा, एक दो बहुत, एक दो आप मुश्किल से करते हैं, ठीक है। तो आप उन्हें एक तरह से जागरूक करिए, ना कि उन पर लाकर ऊपर से आप लोग नीति की नीति ठोक दें, थोप दें एक तरह से, ठीक है। तो ये देखिए अब हमारा प्यारा भारत है पृथ्वी पर, एशिया में, और अपने पड़ोसियों को देख लीजिए, चाइना है, ये म्यांमार है, ये आपका श्रीलंका है, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, और ये पाकिस्तान है, अफगानिस्तान। आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए कि बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा हमारी सीमा लगती है और अफगानिस्तान से सबसे कम, जो पीओके वाला हिस्सा है ना, यही सीमा लगती है, ठीक है। देश में शिक्षा, स्वास्थ्य और कृषि, आवास, रोजगार पर बढ़ते दबाव को देखते हुए do bachchon kee neeti अनिवार्य करने की मांग तेजी, मांग में तेजी आई है। हालांकि विशेषज्ञों का कहना है कि भारत को चीन से सबक लेते हुए इस मुद्दे पर कोई निर्णय लेना चाहिए। समझ रहे हैं आप लोग। और एक तरह से आप समझ सकते हैं कि जनसंख्या हमारे देश में बहुत बढ़ रही है और यहाँ तक कहा जा रहा है कि कुछ समय बाद हम लोग चाइना को भी पीछे कर देंगे, ठीक है, नंबर वन पर हम लोग पहुंच जाएंगे।
राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पांचवें के नवीनतम आंकड़ों में से यह प्रमाणित होता है कि परिवार नियोजन के संबंध में भारत में सुधार हुआ है एवं बच्चों के जन्म की औसत दर में गिरावट भी देखी गई है। विशेषज्ञों का कहना है कि इससे यह साबित होता है कि देश की आबादी स्थिर है और जनसंख्या विस्फोट का डर एवं दो बच्चों की अनिवार्य नीति गुमराह करने वाली है। और इसके साथ ही इस यह विषय इसलिए भी चर्चा का मुद्दा बन जाता है कि भारत जैसे देश के लिए दो बच्चों की नीति अपनाना किस हद तक तार्किक है और इस संबंध में भारत को चीन से क्या सीख लेनी चाहिए। ठीक है, और आप खुद समझ सकते हैं, मैं पहले भी बोल चुका हूं कि आप खुद उन्हें जागरूक कर दीजिए, पढ़ा लिखा दीजिए, आप शिक्षा मुद्दा बनाइए, स्वास्थ्य व्यवस्था मुद्दा बनाइए, रोजगार मुद्दा बनाइए, और जब खुद लोग उठ जाएंगे, लोग समझदार हो जाएंगे, तो वो अपने आप कुछ कदम उठाने लगेंगे। ठीक है, याद रहे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ष 2019 में स्वतंत्रता दिवस पर भाषण के दौरान देश में से जनसंख्या नियंत्रण हेतु अपील की थी और प्रधानमंत्री के भाषण का एक बड़ा हिस्सा पर्यावरण और व्यवहार संबंधी परिवर्तनों से संबंधित चिंताओं से प्रेरित था। प्रधानमंत्री ने जनसंख्या नियंत्रण संबंधी प्रयास को देशभक्ति का एक रूप बताया था और इसे प्राप्त करने हेतु पूरे समाज को आगे आने की बात भी कही थी हमारे प्रधानमंत्री साहब ने। उन्होंने कहा था कि देश में जनसंख्या विस्फोट की स्थिति भविष्य की पीढ़ियों के लिए विभिन्न समस्याएं उत्पन्न करेगी। जो लोग छोटे परिवार की नीति का पालन करते हैं वे भी विकास में योगदान करते हैं। और नीति में नीति आयोग ने बाद में इस मुद्दे पर राष्ट्रीय स्तर के परामर्श हेतु विभिन्न हितधारकों को आमंत्रित किया और आगे चलकर इसे रद्द कर दिया गया। और याद रखिए, नीति नीति आयोग वही है जो योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया हुआ है। 2020 में प्रधानमंत्री ने महिलाओं के लिए विवाह की उम्र को संशोधित करने के संबंध में एक संभावित निर्णय के बारे में बात भी की थी, जो काफी आपका चर्चा में भी रहा है टॉपिक। ठीक है, अभी आप देखते हैं कि कितनी 18 और 21 रखी गई है, यानी कि लड़कियों के लिए 18 और लड़कों के लिए 21, जिसे कई लोग जनसंख्या को नियंत्रण करने की अप्रत्यक्ष प्रयास के रूप में देखते हैं। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पाँच की रिपोर्ट का पहला भाग, जिसे कुछ समय पूर्व ही सार्वजनिक किया गया था और 17 राज्यों और 5 केंद्र शासित प्रदेशों के आंकड़ों को दर्शाता है। अंतर्राष्ट्रीय गैर संग, सर, गैर अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संगठन जनसंख्या परिषद द्वारा इन आंकड़ों के विश्लेषण से पता चलता है कि भारत के 17 में से 14 राज्यों में कुल प्रजनन दर प्रति महिला जन्म लेने वाले बच्चों की संख्या में कमी आई है, या फिर आप देखेंगे प्रति महिला प्रजनन दर दो या दो से एक या उससे कम हो गई है। इसका अर्थ है कि महिला, इसका मतलब यही हुआ कि अधिकांश राज्यों ने प्रतिस्थापन स्तर प्रजनन अर्थात प्रति महिला जन्म लेने वाले बच्चों को औसत संख्या, जिसकी एक आबादी खुद को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पूरी तरह से बदल सकती है। और पहले आप लोग देखा करते थे कि एक बहुत बड़ा परिवार हुआ करते थे, एक ही माँ बाप के आप देखेंगे सात आठ आठ बच्चे हुए कर, हुआ करते थे। लेकिन जैसे ही समाज जागरूक होता जा रहा है वो अपने हिसाब से भी समझदार हो चुका है, ठीक है। यह डेटा दर्शाता है कि दो बच्चों से संबंधित धारणा गलत और मिथिक है। हालांकि परिवार स्वास्थ्य कार्यक्रम व्यक्तियों के अधिकार और सम्मान को बनाए रखने हेतु आवश्यक है। वर्ष 2005 और 2005 और 2016 के मध्य आयोजित राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2003 एवं राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2004 के दौरान 22 में से 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में गर्भ निरोधक के आधुनिक तरीकों के इस्तेमाल में गिरावट भी देखी गई है। जबकि राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 5 में 12 में से 11 राज्यों में जहां इन गर्भ निरोधकों का उपयोग पहले कम या उससे अब वृद्धि देखी गई है। विशेषज्ञों द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार बाल विवाह की वृद्धि के संबंध में भी ध्यान आकर्षित किया गया है और एवं अपील की गई है कि नीति निर्माताओं को इस क्षेत्र में शुरुआती गर्भधारण पर अंकुश लगाने हेतु ध्यान देना आवश्यक है। हालांकि देखा गया है कि पितृ परिवार दो बच्चों के संबंध में कोई राष्ट्रीय नीति नहीं है। इस मामले में नवंबर 2019 में राज्यसभा में एक विधेयक पेश किया गया था और जिसमें छोटे परिवारों के लिए प्रोत्साहन का प्रस्ताव भी रखा गया था। और आप समझ सकते हैं कि आज से पहले आप देखते होंगे, अब तो काफ़ी एक तरह से बाल विवाह पर रोक लगा दी गई है, वरना आप समझ सकते थे कि बारह तेरह साल में शादी हो जाती थी। तो इसका भी परिणाम रहता था जनसंख्या में बढ़ाने में काफ़ी। तो इस पर भी काफ़ी देखिए लोग जितना पढ़ता जाता है, जागरूक होता जाता है, उसी हिसाब से आप देखेंगे जनसंख्या और इस तरह की जो भी प्रथाएं उन्हें नकारता जाता है, वो खुद समझदार हो जाता है। विभिन्न राज्यों में आप देखेंगे तो दो बच्चों से संबंधित नीति है। 2019 की स्थिति की बात करें तो एक असम, असम आप लोग असम मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए फैसले के अनुसार वर्ष 2021 से दो से अधिक बच्चों वाले लोग सरकारी नौकरी हेतु अयोग्य माने जाएंगे, ठीक है। और याद रखिए यानी कि आपके दो से अधिक बच्चे होते हैं आगे आने वाले समय में। अब कई लोग आप में से पूछते हैं कि वो ये पहले से ही लागू होगा, तो पहले से कैसे लागू होगा, उसमें किसकी गलती थी? मतलब आप सोचिए उसे नौकरी ही नहीं, तो आने वाले समय में जब से ये नीति लागू होती है उसके बाद अगर दो से तीन बच्चे पैदा करोगे तब सरकारी नौकरी हेतु अयोग्य माने जाएंगे। और राजस्थान की बात करें तो सरकारी नौकरी के मामले में जिन उम्मीदवारों के दो से अधिक बच्चे होंगे वे नियुक्ति के पात्र नहीं होंगे। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार यदि किसी व्यक्ति के दो से अधिक बच्चे हैं तो उस ग्राम पंचायत या वार्ड सदस्य के रूप में चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य घोषित किया जाएगा। हालांकि पिछली सरकारों ने विकलांग बच्चों के मामले में दो बच्चों संबंधी मापदंड मानदंड में ढील दी हुई है। तो ये राजस्थान की बात है।
अब आप में से एमपी के भी होंगे, एमपी वाले भी देख लीजिए। यह राज्य वर्ष 2001 के बाद से दो बच्चों के मानदंड संबंधी नीति का पालन कर रहा है और मध्य प्रदेश सिविल सेवा, सेवा सेवाओं की सामान्य स्थिति नियमों के अनुसार 26 जनवरी सन 2001 को या फिर उसके बाद यदि ती, तीसरे बच्चे का जन्म होता है तो वह व्यक्ति किसी भी सरकारी सेवा हेतु आयोग माना जाएगा और यह नियम उच्चतम न्यायिक सेवाओं पर भी लागू होता है। मध्य प्रदेश ने वर्ष 2005 तक स्थानीय निकाय चुनाव में उम्मीदवारों के लिए दो बच्चों के आदर्श का पालन किया, परंतु व्यवहारिक रूप से आपत्तियां आने के बाद इसे बंद कर दिया गया। हालांकि विधानसभा और संसदीय चुनाव में ऐसा नियम लागू नहीं होता है। तो ये भी आप लोग मध्य प्रदेश की स्थिति देख सकते हैं। उसके बाद आप देखेंगे तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की, क्योंकि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना पहले एक हुआ करते थे। 2014 में आपके दो राज्य बने थे, तेलंगाना से अलग करके, माफ करिए आंध्र प्रदेश से अलग करके तेलंगाना बनाया गया था, ठीक है। धारा 19(3 के तहत तेलंगाना पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की धारा एक सौ तिरपन दो और एक सौ चौरासी दो के तहत दो से अधिक बच्चों वाले व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए आयोग घोषित किया जाएगा। हालांकि 30 मई उन्नीस सौ चौरानवे से पहले अगर किसी व्यक्ति के दो से अधिक बच्चे थे तो उसे आयोग नहीं किया जाएगा। आंध्र प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में सामान्य खंड आंध्र प्रदेश के लिए भी लागू होता है। यहाँ दो से अधिक बच्चों बच्चे वाले व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए के आयोग घोषित किया जाएगा। तो ये आपकी आंध्र प्रदेश की और तेलंगाना की हालत है। और मोदी और गुजरात साहब, अभी जानिए आप लोग कि गुजरात के दो पावरफुल व्यक्ति एक तरह से पूरे देश को कंट्रोल करे हुए हैं, एक आपके गृह मंत्री साहब, दूसरे प्रधानमंत्री साहब, यानी कि पावरफुल एक तरह से जो पद है इन्हीं के पास है। तो 2005 में सरकार द्वारा गुजरात स्थानीय प्राधिकरण अधिनियम में संशोधन किया गया था और जिसके अनुसार स्थानीय सुशासन, पंचायतों और नगर पालिकाओं और नगर निगम के निकायों का चुनाव लड़ने हेतु दो से अधिक बच्चों वाले किसी भी व्यक्ति को आयोग घोषित किया गया है। और यही अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र जिला परिषद और पंचायती समिति अधिनियम स्थानीय निगम चुनाव ग्राम पंचायत से लेकर नगर निगम तक लड़ने के लिए दो से अधिक बच्चों वाले व्यक्ति को आयोग घोषित किया जाएगा। महाराष्ट्र सिविल सेवा छोटे परिवार की घोषणा नियम 2005 के अनुसार दो से अधिक बच्चों वाले व्यक्ति को राज्य सरकार के किसी भी पद हेतु आयोग घोषित किया गया है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली का लाभ दो से अधिक बच्चों वाले वाली महिलाओं को नहीं दिया जाएगा। और आप समझिए अगर इस तरह की नीति अगर लागू होती है तो कई लोग आप में से जाएंगे, आप लोग समझ सकते हैं सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हाई कोर्ट भी जाएंगे आप लोग, याचिका भी लगाएंगे आप लोग, कहेंगे कि हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है, आपसे कहीं भेदभाव किया जाएगा, ठीक है। तो ये तो आने वाला समय ही बताएगा क्या होता है। उत्तराखंड की बात करें तो राज्य सरकार दो या दो से अधिक बच्चों वाले लोगों को पंचायत चुनाव लड़ने से रोकने का फैसला लिया गया था और इस संबंध में विधानसभा में एक विधेयक पारित किया गया था, परंतु ग्राम प्रधान और ग्राम पंचायत वार्ड सदस्य का चुनाव लड़ने वाले वालों द्वारा इस फैसले को उच्च न्यायालय में चुनौती दी गई थी और उसके उपरांत आप देखेंगे उन्हें राहत प्रदान की गई। इसके तहत दो बच्चों वाले मानदंड की शर्त केवल उन लोगों पर लागू की गई है जिन्होंने जिला पंचायत के चुनाव लड़े हैं। तो यहाँ भी देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट लोग चले गए, आप समझ रहे हैं। और आप सभी जानते हैं कि आपके अधिकारों का हनन होता है तो आप सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जा सकते हैं। आर्टिकल आर्टिकल बत्तीस यानी कि अनुच्छेद बत्तीस के तहत आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। आर्टिकल 226 के तहत आप लोग हाई कोर्ट भी जा सकते हैं, ठीक है। और आपके अधिकारों की रक्षा करेगा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक ग्राम स्वराज और पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे दो से अधिक बच्चों वाले व्यक्तियों को ग्राम पंचायत जैसे स्थानीय निकायों के चुनाव लड़ने से प्रतिबंधित नहीं कर सकता है। हालांकि कानून के अनुसार एक व्यक्ति जिसके परिवार के सदस्यों के उपयोग के लिए सैनिटरी शौचालय उपलब्ध नहीं है वह चुनाव लड़ने हेतु आयोग होगा। एक तरह से इस तरह की अगर शौचालयों शौचालय की सुविधा इस तरह की बात की जाए तो ये अच्छी बात है कि मतलब सरपंच साहब अगर अपने घर में शौचालय नहीं, स्वच्छता की ओर ध्यान नहीं देते हैं तो वो अपनी पंचायत को क्या करेंगे। तो इस तरह की तो हो जाती है, चल भी जाता है। फिर आप बात करेंगे उड़ीसा। उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा जिला परिषद अधिनियम दो से अधिक बच्चों वाले व्यक्तियों को चुनाव लड़ने से प्रतिबंधित करता है। तो आप समझ सकते हैं कि ये हाल है। और याद रखिए इसमें आप लोगों ने केरल का नाम नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि केरल में आप देखेंगे काफ़ी स्वास्थ्य व्यवस्था है, शिक्षा की स्थिति बेहतर है, लिंग अनुपात बेहतर है, क्योंकि वहाँ के लोग पढ़े लिखे हैं, समझ रहे हैं आप लोग। और दो बच्चों से संबंधित राष्ट्र नीति की बात करें तो तेरह अगस्त सन 2018 को दो बच्चों संबंध बच्चों से संबंधित राष्ट्र नीति को लागू करने हेतु राष्ट्रपति को याचिका सौंपी गई है। और 15 अगस्त 2019 को हमारे प्रधानमंत्री साहब ने स्वतंत्रता दिवस पर अपने संबोधन में जनसंख्या विस्फोट पर चिंता भी जताई थी। फिर आप देखेंगे 10 जनवरी 2020 को सर्वोच्च न्यायालय ने जनसंख्या नियंत्रण कानून वाली याचिका पर केंद्र सरकार को नोटिस भी जारी किया था। 18 जनवरी 2020 को आरएसएस के संघ जो संचालक मोहन भागवत द्वारा जनसंख्या नियंत्रण का मुद्दा भी उठाया गया है। आप जानते हैं कि आरएसएस, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय में दायर याचिका में कहा गया है कि क्या भारत में सिर्फ दो बच्चे पैदा करने वाला कानून पास हो सकता है? क्या भारत सरकार चीन की तरह वन चाइल्ड पॉलिसी लेकर आ सकती है? हालांकि इस पर सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि यह संसद के हस्तक्षेप का क्षेत्र है। दो बच्चों की राष्ट्र नीति के नकारात्मक पहलू की बात करें यानी कि नुकसान की, तो आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 के अनुसार 2040 तक भारत में बुजुर्गों की आबादी 16% तक पहुंच जाएगी और 2050 तक यह संख्या 33 करोड़ पार कर जाएगी। और विशेषज्ञों द्वारा आशंका जताई जा रही है कि अगर दो बच्चों की राष्ट्र नीति नहीं अपनाई गई तो इन आंकड़ों में और अधिक वृद्धि हो सकती है।
इसके अगर सकारात्मक पहलुओं की बात करें हम लोग, यानी कि ये हो गया आपके नुकसान क्या होंगे इससे, और दो बच्चों की राष्ट्र की सकारात्मक यानी कि एक तरह से फायदे क्या हो सकते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार भारत की आबादी 2027 तक एक सौ अंठावन करोड़ हो जाएगी, जो फिलहाल 131 करोड़ के आसपास पहुंच चुकी है। वहीं चीन की जनसंख्या वर्ष 2027 में एक सौ तिरपन करोड़ हो जाएगी और इस प्रकार भारत 2027 तक विश्व की सबसे बड़ी आबादी वाला देश बन जाएगा। किसी क्षेत्र में हम लोग बने, जीडीपी के मामले में बने या ना बने, लेकिन जनसंख्या के बारे में मामले में हम लोग जरूर नंबर पर पहुंच जाएंगे वन पर। एक तरह से काफ़ी जनसंख्या में सबका योगदान रहा है, ठीक है। और जनसंख्या बढ़ने से बेरोजगारी, गरीबी, अशिक्षा और निम्न स्वास्थ्य स्तर और प्रदूषण जैसी समस्याओं में वृद्धि होगी। और आप जानते हैं कि अधिक जनसंख्या को एक परिवार का ही ले लीजिए आप लोग, कि उसमें जितने कम मेंबर होंगे उन्हें आप लोग उतनी ही अच्छी सुविधाएं उपलब्ध करा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अधिक जनसंख्या होगी तो आप समझ सकते हैं कि सुविधाएं उपलब्ध करा पाना कितना मुश्किल होता है। और आप समझिए, अगर सभी एक तरह से आप जितने भी जनसंख्या होती है आप उन्हें मानव संसाधन में बदल देते हैं तो आपके फायदे के लिए भी रहता है। लेकिन हमारे देश में आप देख रहे हैं कि एक घर में चार बच्चे हैं तो आप देखते होंगे चारों बेरोजगार रहते हैं, क्योंकि उन्हें स्वास्थ्य व्यवस्था नहीं मिलती, उन्हें शिक्षा नहीं मिल सकती है। आप समझ सकते हैं अगर उन चारों बेटों को, अगर चारों बच्चों को आप अगर अच्छी शिक्षा दे देते, अच्छी स्वास्थ्य व्यवस्था दे देते, तो आप समझ सकते थे कि वो भी कुछ कर धर रहे होते और अलग अलग क्षेत्र में भी होते और देश की जीडीपी में भी योगदान दे रहे होते और देश को आगे बढ़ाने में भी योगदान दे रहे होते, ठीक है। जनसंख्या के संबंध में अगर चीन की स्थिति की अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ उन्यासी में चीन द्वारा एक बच्चे की राजनीति को लाने का, का उद्देश्य बढ़ती हुई आबादी आबादी पर नियंत्रण पाना था और उस वक्त चीन की जनसंख्या संतानवे करोड़ थी, जो वर्ष 2019 में आप देखेंगे एक सौ उनतालीस करोड़ हो गई। और इस नीति से 40 करोड़ बच्चे कम पैदा हुए, लेकिन कामगार आबादी में तेजी से गिरावट हुई है जो काम करने वाली है, और इससे वहां वृद्ध जनसंख्या में तेजी से वृद्धि हुई है और बुजुर्ग पीढ़ी को सहारा देने के लिए युवा आबादी कमी आने लगी है, युवा आबादी में कमी आने लगी। और इसे देखते हुए चीन ने अपनी नीति को बदलते हुए 2016 में एक बच्चे की राजनीति को वापस ले लिया है और दो बच्चों की इजाज़त दे दी है। क्योंकि आप समझिए कि एक तरह से जो पहले से लोग हैं वो तो बूढ़े होंगे और आप समझिए कि आप युवाओं की संख्या को घटा रहे हैं, तो स्वाभाविक सी बात है कि आपके युवा कम होंगे और वृद्ध ज़्यादा होंगे, ठीक है। आगे की राय की अगर हम बात करें तो भारत में जनसंख्या संबंधी कैसी नीति होनी चाहिए, इस पर राष्ट्रव्यापी बहस की आवश्यकता है और इन, इन इसके लिए केंद्र, राज्य और अन्य संबंधित संस्थाओं को एक साथ मिलकर किसी निष्कर्ष पर पहुंचना होगा। चीन का सबक भी यह कहता है कि भारत को ऐसा अनिवार्य कानून बनाना चाहिए जो सस्ती सुलभ शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाओं में वृद्धि कर इस कार्य को इस का, ऐसे कार्य को इस कार्य को सुनिश्चित कर सके। एक तरह से और आप लोग भी समझ लीजिए कि आप शिक्षा देंगे, स्वास्थ्य देंगे, एक परिवार पढ़े लिखेगा और कम से कम वो समझदार होगा तो वो एडजस्ट करेगा।
और वो कम ही चाहता है, हर परिवार चाहता है कि एक दो बच्चे ही हों, समझ रहे हैं। तो आप उन्हें एक तरह से शिक्षा दीजिए, स्वास्थ्य दे दीजिए। और कई लोग तो आप देखें गरीबी में एक तरह से उनके लिए एक दो बच्चे मायने नहीं रखते ना, लड़की की लड़का हो गया लड़की नहीं हुई। कई गरीब परिवारों में आप देखेंगे सात आठ बच्चे हैं, पहला लड़का था दूसरा लड़का था, फिर भी देखते हैं लाइन लगी रहती है। तो उन्हें एक तरह से वो सुविधाएं नहीं दी जा रही हैं जो सुविधाएं उनके लिए चाहिए, ठीक है। कि मतलब ठीक है उन्हें समझाया जाए एक दो बच्चे बहुत हैं, अब यहीं से उनका ऑपरेशन जो भी इस तरह के सिस्टम होते हैं, तकनीक है, रोक देना चाहिए, ठीक है। तो वो काफ़ी एक तरह से जागरूक कम है और इसी का परिणाम आप लोग देखते हैं। वरना अधिकतर घरों में आप देखेंगे जो पढ़ा लिखा रहेगा उसके यहाँ एक दो बच्चे एक, एक माता पिता के, ठीक है। तो ये चलिए ठीक है, आप लोग भी इस तरह के टॉपिक से कई बार क्वेश्चंस बन जाते हैं आपके। और वैसे भी आपके देश में अगर चर्चा छाई हुई है तो आपको मालूम ही तो होना चाहिए, ठीक है।